वेलकम टू बेक माई यूटूब चैनल एक्स वाई जट खबर और दोस्तो आज की इस वीडियो में हम आप से बात करेंगे एक ऐसे स्टोक के बारे में जिसने एक लाख रुपे के आठ लाख रुपे बना दिये हैं अगर किसी ने भी तक हमारी यूटूब चैनल को सबस्क्राइब नहीं किया है तो सबस्क्राइब कर लिजिये क्योंकि ऐसी स्टोक मार्केट से लेटिट नूज हमारी यूटूब चैनल के उपर अपलोड होती रहती है दोस्तो small cap company Vinny overseas ने हाल ही में textile के digital printing के लिए Ipson की machine लगाई है textile करोबार की company ने atherics, throat और bank से कुछ करज लेकर Ipson की machine लगाकर अपने करोबार को बढ़ाने की योजना बनाई है और दोस्तो अगर आप भी share बजार में निवेस करना चाहते हैं तो इस company के उपर down लगा सकते हैं दोस्तो Ipson की तीन printing machine लगाने के बाद Vinny overseas को उमीद है कि उनका revenue सालाना 12 क्रोड रुपए पहुँच जाएगा और दोस्तो यह machine high quality digital printing के लिए लगाई गई है और Vinny overseas का market के 400 क्रोड रुपए का है और दोस्तो इसके share इस समय 15 रुपए के लेवल पर कामकाज कर रहे हैं और दोस्तो इसका 52 हफ़ते का high level 16.60 रुपए है और Vinny overseas के share ने पिछले 6 महिने में 750 फिस्दी का return दिया है और दोस्तो साल 2022 के पहले 2 महिने में Vinny overseas के share 170 फिस्दी तेज हुए है और दोस्तो विन्नी overseas ने हाल ही में 2 कयो सेरा मसीन के लिए order भी दिया है यह मसीन मारच और अप्रेल में लगाए जाएंगे जिससे कंपनी की production capacity बढ़ जाएगी और दोस्तो इससे Vinny overseas को सालना 18 क्रोड रुपए का revenue कमाने में मदद मिलेगी और 25 फरवरी को Vinny overseas ने 13.14 क्रोड एकवर्टी शेर फुली पेड बोनस शेर के रूप में पुराने शेर होल्डर को देने की घोसना भी की है और दोस्तो इसके लिए record date 27 फरवरी तेय की गई थी और Vinny overseas के शेर दारकों को हर 10 शेर के लिए 13 फुली पेड एकवर्टी शेर भी दिये जा रहे है और दोस्तो विन्नी overseas के शेर ने पिछले 5 दिनों में निवेसकों को 3 फिस्दी का नुकसान किया है अगर बात पिछले एक मेहने की करें तो 2 फरवरी को Vinny overseas के शेर 10.87 रुपए पर थे जो अब 36 पर 37 रेटन के साथ 17.80 रुपए के लेवल पर आ गया है अगर बात 2 सितंबर 2022 की करें तो Vinny overseas के शेर 2 रुपए के लेवल पर थे जो आज 15 रुपए के लेवल पर पहुंच सुके हैं और दोस्तों आपकी भी स्टोक के बारे में क्या राए है आप भी हमें कोमेट करके बता सकते हैं और ऐसी स्टोक मार्केट से लेटिड नियोज के लिए आप हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं